हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 7.5 का question number one. Write these fractions appropriately as addition और सब्ट्रैक्शन। ये कुछ फिगर्स दिए गए हैं, इनके Fractions को लिखना है और उसकी मदद से बताना है कि ये एडिशन होगा या सब्ट्रैक्शन होगा। ठीक है, यहाँ जो सिंबल बना हुआ है खाली वाला, जो खाली स्थान है यहाँ पर प्लस होगा या माइनस होगा, यही चीज़ बताना है। चलिए देखते हैं, पहले इनका Fraction लिख लेते हैं। ये इसका Fraction क्या बनेगा, one two three four five, total है फाइव, तो डिनोमिनेटर में क्या रहेगा फाइव, उसमें से साइडेड कितना है वन, इसका Fraction बनेगा वन अपॉन फाइव। इसका क्या Fraction बनेगा, इसमें भी फाइव पार्ट है तो डिनोमिनेटर में तो फाइव ही रहेगा, ऊपर क्या आएगा टू पार्ट साइडेड है तो टू अपॉन फाइव। यहाँ पर क्या बनेगा, डिनोमिनेटर में तो फाइव ही है और साइडेड कितना है थ्री। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि यहाँ प्लस होगा या माइनस होगा, यानी ये दोनों फिगर को कुछ हुआ ऑपरेशन इसमें प्लस या माइनस, तो ये वाला फिगर बना। अब वैसे अगर फिगर को देखकर बताना चाहें तो एक पार्ट इसमें कलर है, दो पार्ट इसमें कलर है और तीन पार्ट इसमें कलर है, यानी दोनों को ऐड किया गया है तब जाकर ये बना है वो वाला फिगर। इन दोनों फिगर को ऐड करने के बाद एक पार्ट इसमें, दो पार्ट इसमें, तो तीन पार्ट इसमें हो गया है ना। यानी कि यहाँ पर हुआ क्या है, ऐड। ठीक है, फिगर देख के भी हम आंसर दे सकते हैं। और इससे कैसे पता चलेगा, देखो यहाँ है वन अपॉन फाइव, यहाँ है टू अपॉन फाइव। जब वन अपॉन फाइव और टू अपॉन फाइव को ऐड करेंगे तभी तो हमारा थ्री अपॉन फाइव आएगा ना। जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं अगर फाइव और फाइव, यानी लाइक Fraction है, ये देखो सब लाइक Fraction है, लाइक Fraction आप पढ़ चुके हैं जिसके डिनोमिनेटर सेम होते हैं। अगर डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो ऊपर वाला हम प्लस है तो प्लस कर देते हैं, माइनस माइनस कर देते हैं, नीचे वाला वैसे ही रहता है। तो फाइव तो फाइव ही रहेगा और वन और टू ऐड होके क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। यानी यहाँ क्या हो रहा है, प्लस। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, टोटल पार्ट कितना है, ये फाइव पार्ट है और टोटल साइडेड भी पूरा है, यानी फाइव पॉइंट फाइव इसका Fraction है। इसका Fraction क्या है, साइडेड कितना है थ्री, कितने में से, फाइव में से। यहाँ पर साइडेड कितना है टू, कितने में से, फाइव में से, one two three four five, total five part है। यहाँ पे क्या हुआ बताइए, यहाँ फाइव पार्ट साइडेड है, यहाँ थ्री पार्ट और यहाँ टू पार्ट। फाइव में से थ्री माइनस होगा तभी तो टू आएगा, यानी यहाँ क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्शन। ठीक, और अगर Fraction में देखना चाहें तो फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ भी फाइव, यहाँ भी फाइव, यानी डिनोमिनेटर सेम है, तो ऊपर जो भी ऑपरेशन करना चाहे कर सकते हैं। तो फाइव में से थ्री जाएगा तभी टू आएगा, यानी सब्ट्रैक्शन होगा यहाँ पर। यहाँ पे भी देखिए ये फिगर क्या है, इसका पार्ट अगर लिखें हम लोग Fraction तो ये बनेगा, टोटल कितना है one two three four five six, total है सिक्स, उसमें से कलर्ड है टू।
यहाँ पे टोटल है सिक्स, कलर्ड है थ्री, और यहाँ पे टोटल है सिक्स, कलर्ड है फाइव। टू कलर है, थ्री कलर है, दोनों को ऐड करेंगे तभी तो फाइव कलर बनेगा, यानी यहाँ पर भी क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है। ठीक है, देखो टू और थ्री को ऐड करेंगे तो फाइव हो जाएगा, डिनोमिनेटर तो वही रहता है। ठीक, तो इसमें प्लस होगा, इसमें माइनस होगा, इसमें प्लस होगा। यही चीज़ पूछ रहा था कि एडिशन होगा सब्ट्रैक्शन होगा, तो ये हमारा आंसर है प्लस माइनस प्लस। ठीक है, ये था क्वेश्चन नंबर वन। मिलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, तब तक के लिए जय हिंद।